नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। साथियों, जैसा कि हमें इंतज़ार था कि मध्य प्रदेश शिक्षक चयन परीक्षा फर्स्ट ग्रेड की कब आएगी, उसका नोटिफिकेशन आ चुका है और एग्ज़ाम डेट भी आ चुकी है। आज इसके बारे में सभी कुछ चर्चा करेंगे, सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे, मेन मेन पॉइंट के बारे में चर्चा करेंगे, क्या क्या है इस वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे। तो जैसा कि पहले से मैंने कहा था कि लगभग जो है माँ अप्रैल एंड तक आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो अप्रैल एंड तक आपका नोटिफिकेशन भी आ गया, आपके सामने सिलेबस भी आ गया है, आपको कैसे क्या तैयारी करना है, कितनी क्या पोस्ट है, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें इस नोटिफिकेशन के माध्यम से सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएगी कि हमें कितनी तैयारी करना है। तो साथियों, ये नोटिफिकेशन आज का ही है और अभी जो है इसके जो आवेदन जो भराएंगे इस एग्ज़ाम में वही कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर पाएंगे जो पात्रता परीक्षा में क्वालिफाई हुए। ओके, जो पात्रता परीक्षा क्वालिफाई हुए वही सभी जो है इस चयन परीक्षा में सम्मिलित होंगे। और इसकी जो डेट है आवेदन भरने की अठारह पाँच से अठारह मई से स्टार्ट होगी भैया और एक जून तक चलेगी। संशोधन की तिथि ये दे रखी है लास्ट छः छः दो हज़ार तेईस। अब साथियों, ये तो सारी चीज़ें जो है आपको जानकारी होगी सही, और इसमें मेन चीज़ें क्या-क्या हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं। सिलेबस जो है, सिलेबस आपका जो पात्रता परीक्षा थी उससे डिफरेंट सिलेबस है। वहाँ पर जो है पूरा पूरी तरह से जो पेपर बना था, बहुत सारों को टफ लगा हो, लेकिन ये जो है बहुत बेसिक पेपर था और अभी जो पूछा जाएगा वो एडवांस पेपर पूछा जाएगा। तो मेरा ये मानना है कि जो उसमें बताया गया है नोटिफिकेशन में कि स्नातकोत्तर मतलब पीजी लेवल का पेपर बनाया जाएगा। अब पीजी लेवल होगा क्या साथियों कि जब आप पीजी लेवल की केमिस्ट्री पढ़ते हो तो वो जो रिलेट करती है बीएससी की केमिस्ट्री को। अगर आपको पीजी लेवल का जो है मटेरियल अवेलेबल ना हो तो BSc first year second year final एक एक टॉपिक उठा उठा के अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बीएससी का टॉपिक और जो इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी बुक्स, दोनों का कॉम्बिनेशन से पेपर बनेगा। और कहा ही था मैंने तो कि पेपर जो है बेसिक टू एडवांस बनेगा। और कई स्टूडेंट के पहले था कि सर सिलेबस क्या रहेगा, तो मैं उनको कहता रहता था कि सिलेबस जो है वो केमिस्ट्री का तो हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा, दूसरा सब्जेक्ट हो ना हो, लेकिन हो गया ये कि सारा सब्जेक्ट का ही पूछ लिया है। चयन परीक्षा में आपको कोई दूसरी प्रिपरेशन करने की आवश्यकता ही नहीं है, सिर्फ आपको तीन महीने तक सब्जेक्ट ही अच्छे से पढ़ना है, सब्जेक्ट ही आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। दूसरी बात है, इसमें भी इस एग्ज़ाम में भी क्वालिफाई मार्क्स रखे हैं, S C S T O B C E W S इन सभी के लिए फोर्टी परसेंट क्वालिफाई मार्क्स रख दिए भैया। कितने परसेंट आगे जानकारी है ही है, फोर्टी परसेंट, और अदर के लिए फिफ्टी परसेंट, जनरल और अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए fifty percent marks qualify marks तो लाने ही लाने हैं।
चाहे पोस्ट खाली रह जाओ, लेकिन क्वालिफाई मार्क्स वाले कैंडिडेट नहीं मिलेंगे तो पोस्ट खाली रह जाएगी। और पिछली बार यही हुआ, बहुत सारी बैकलॉग पोस्टें निकल रही हैं इस बार, क्योंकि बहुत सारी पोस्टों पर जो है कैंडिडेट मिले ही नहीं थे, क्वालिफाई नहीं हो पाए थे। पिछली बार पात्रता परीक्षा हुई थी, उसके उसके बेस पर ही सिलेक्शन हो गया था। पहली बार हो रहा है कि पात्रता परीक्षा भी हो रही है एमपी में और उसके बाद में इसकी चयन परीक्षा भी आयोजित की जा रही है, दोनों चीज़ें कंडक्ट की जा रही हैं। तो मेहनत अच्छे से कीजिएगा, पूरी लाइफ का जो सवाल है सेटल होने का कि यार इसके बेस पर आपकी पूरी लाइफ जो है सेटल हो जाएगी। तो ये निर्देश है, नियम निर्देश तो आप वैसे अच्छे से पढ़ ही लोगे, ठीक है। वेतन के बारे में एक मैंने वीडियो बनाया था कि बहुत अच्छा वेतन है, छत्तीस दो सौ प्लस महंगाई भत्ता, महंगाई भत्ता भी अड़तीस चल रहा है, प्लस एच आर ए मिलता है। तो वेतन के बारे में तो सोचना ही मत। अब यहाँ पे काम की चीज़ ये है कि आपके लिए जो है क्वालिफाई होने के लिए मार्क्स कितने चाहिए। भाई साहब चालीस परसेंट पात्रता परीक्षा में आपको फिफ्टी परसेंट और सिक्सटी परसेंट का रेशो था, मतलब नाइन्टी में क्वालिफाई हो रहे थे जनरल और पचास जो है पचास परसेंट में मतलब सेवेंटी फाइव नंबर में क्वालिफाई हो रहे थे S C S T O B C E W S जो भी है, तो ये क्वालिफाई हो रहे थे। अब यहाँ पर सौ नंबर का ही पेपर होगा आपका और दो घंटे का समय रहेगा इसमें, और जो है चालीस नंबर कंपलसरी लाने ही लाने हैं S C S T O B C को, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस को, और पचास नंबर पचास कंपलसरी लाने लाने। उसके बाद में जो आपके जो ऊपर जो नंबर आएंगे उसके बेस पर आपकी मेरिट बनेगी। मतलब नंबर क्वालिफाई का तो कोई लेना देना ही नहीं है, अब तो मेरिट बनानी है, अच्छे से नंबर लाना। क्वालिफाई होने के लिए तो जो एस टी के कैंडिडेट है, एस टी की सीटें ज़्यादा हैं और उतने ज़्यादा कैंडिडेट मिलते नहीं हैं, तो एस टी के कैंडिडेट के लिए तो यही हो गया कि अगर उन्होंने चालीस परसेंट लिया है तो उनकी नौकरी लग गई, ये होता है। क्योंकि पिछली जो जो भी एग्ज़ाम हुई उनमें यही हुआ कि सीटें खाली रही एस टी की, अधिकतर सीटें। अब उसका नतीजा क्या हुआ साथियों कि पिछली जो एग्ज़ाम हुई थी फर्स्ट ग्रेड की, उस एग्ज़ाम में क्वालिफाई कम हो पाए थे तो पोस्ट खाली रह गई केमिस्ट्री में। अब पोस्ट खाली रह गई थी तो वो जो पद इसमें इंक्लूड कर लिए, पोस्ट निकालने की थी लगभग 2700 के समथिंग, लेकिन पोस्ट निकली 8700। 8700 में से सात सौ इक्यासी के आसपास पद जो है first grade chemistry के निकले हैं, सात सौ इक्यासी, सेवन एट वन। अब उसमें अलग अलग कंडीशन है डाली गई है कि भैया इन पदों में से स्कूल शिक्षा विभाग के ये होंगे, जनजाति विभाग के ये होंगे, दो दो विभाग चलते हैं एमपी में, तो दोनों के अलग अलग तरह से पद निकाले गए हैं।
130 के समथिंग तो जनजातीय विभाग के निकाले गए हैं, बाकी पद जो है स्कूल शिक्षा विभाग के हैं। अब स्कूल शिक्षा विभाग में भी दो पार्ट होंगे भैया, अतिथि शिक्षक के लिए कितने पद हैं और नॉन गैर अतिथि शिक्षक के लिए कितने पद हैं। ऐसे ही जनजातीय विभाग में भी ये होगा कि अतिथि शिक्षकों के लिए पद आरक्षित कर रखे कि अतिथि शिक्षकों के लिए इतने पद हैं और गैर अतिथि शिक्षकों के लिए इतने पद हैं, और फिर आरक्षण का अलग-अलग रिजर्वेशन है, अलग-अलग कैटेगरी का, तो वो सारी चीज़ें जो हैं आपको फेस करना है। अब देखो यहाँ पद, पद के बारे में चर्चा करते हैं। पोस्ट, बहुत बढ़िया बात है कि केमिस्ट्री में 781 पद निकले हैं, 781। एक और बात बीच में बता ही देता हूँ कि जिन साथियों को first_grade_chemistry की प्रिपरेशन करना है वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। अ, अभी जो है फीस बहुत लो लेवल पर कर रखी मैंने, बहुत लो कम है। बाद में कभी भी फीस जो है इंक्रीज़ हो सकती है, बढ़ सकती है, तो जल्दी से जल्दी जो है इनरोलमेंट ले ले, अ, सिलेबस में, कोर्स में। मैं अपने नंबर जो है, अ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप मेरे नंबर लेके मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा। चर्चा शायद नहीं हो पाए तो व्हाट्सअप पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, कैसे कि आपको जो है पूरा सिलेबस के बारे में कैसे करवाए जाएंगे, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। चलिए, तो केमिस्ट्री की जो पोस्ट है भाई साहब, जनजाति कार्य विभाग में 130 है और 651 जो है, अ, इसमें स्कूल शिक्षा विभाग में टोटल 781 पोस्ट है। बहुत ज़्यादा, बहुत बढ़िया पोस्टें हैं। अगर इन पोस्टों में नहीं लगे तो फिर कब लगेंगे भैया। और ये स्वर्णिम अवसर है, स्वर्णिम मौका है, इस मौके को आप जो है हाथ से न जाने दे, है ना। मतलब तैयारी इस हिसाब से करें कि भैया ये पोस्ट, लोग तो कहते हैं एक पोस्ट है वो भी हमारी है, लेकिन एक पोस्ट नहीं है, 781 पोस्ट है। और 781 पोस्ट में अगर अपना नंबर अगर निश्चित नहीं कर पाए तो फिर इसके बाद मौका नहीं मिलेगा। और जैसे जैसे समय निकलता जाता है वैसे वैसे एनर्जी कम होती जाती है, बाद में नया कंपटीशन और बढ़ जाता है। तो इन चीज़ों का साहब ध्यान रखिए। ओके, तो केमिस्ट्री में ये पोस्ट है 781, ठीक है। पूरा सिलेबस भी दे चुके हैं इसमें, सारे नियम दे रखे हैं, निर्देश, वही नॉर्म, वही जो नंबर कैंसिल होते हैं उसके लिए सारे नियम वगैरह दे रखे हैं। चलिए, इसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बना ही रखे हैं। हम्म, आगे बढ़ते हैं। परीक्षा परिणाम का प्रकाशन, एग्ज़ाम जो आपकी जो स्टार्ट होने जा रही है वो दो अगस्त से, दो आठ दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगी। और ये एग्ज़ाम जो है मेरा मानना है कि चार पाँच दिन में कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि एक एक पाली में ही होगी एग्ज़ाम। कैंडिडेट कम है, हो सकता है कि एक ही पाली में दो दो पेपर भी हो जाए, तो दो चार दिन में ये कंप्लीट हो जाएगी। तो दो अगस्त से चालू होगी तो पाँच छः अगस्त तक इसको एग्ज़ाम को जो है ख़त्म कर देंगे पूरी तरह से। और अलग अलग पाली में है तो एक पाली में दूसरा पेपर, दूसरी पाली में अगला पेपर, ऐसे करके हो जाएगा। बहुत जल्दी ये जो एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करवा दी जाएगी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। जैसे उसमें तो जो पात्रता परीक्षा थी उसमें तो एक एक सब्जेक्ट के दो दो, जैसे इंग्लिश में, मैथ्स में, बायोलॉजी में डबल डबल एग्ज़ाम लेनी पड़ती थी। यहाँ पर डबल एग्ज़ाम लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, एक ही पाली में सारा काम जो है निपट जाएगा। ओके, ये सारी चीज़ें हैं। एग्ज़ाम सेंटर के बारे में दे रखा है, ऑनलाइन परीक्षा प्रणाली के बारे में सारे निर्देश दे रखी है, ऑनलाइन परीक्षा दे ही रखी है आपने। अब ये चीज़ जो है काम की है। सोलह विषय के प्रश्न पत्र जो हैं आयोजित किए जाएंगे। सोलह विषय हैं, सभी को अपने अपने नियम, सबको नियम मालूम होंगे सही। और सबसे बड़ी बात है कि ओनली क्या पूछा जाएगा, सिर्फ सब्जेक्ट पूछा जाएगा। जो कि मैं कह रहा था कि भैया सब्जेक्ट तो आएगा ही आएगा चयन परीक्षा में, ऐसा तो नहीं कि आपका सब्जेक्ट नहीं आए। तो सब्जेक्ट को कंप्लीट करके रखें, जब भी सिलेबस आएगा तैयारी कर लेना। आज सिलेबस भी आ गया। और जो पात्रता परीक्षा थी उसमें पचास नंबर अलग, तीस नंबर अलग थे, है ना, और इसमें अलग चीज़ें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब सिलेबस की तरफ बढ़ते हैं। सौ नंबर का पेपर है। एग्रीकल्चर का है, फिर इकोनॉमिक्स आ गया, चलो कॉमर्स, ये इंग्लिश में है सिलेबस, इंग्लिश और दोनों में दे रखा है सिलेबस, कोई दिक्कत नहीं है। आ, बढ़ते हैं आगे, देखो साथियों, first grade chemistry का सिलेबस है। अब कुछ चेंज आ गया है केमिकल बॉन्डिंग में। वैसे तो अपनों ने, अगर मैंने जो करवाया था उसमें बेसिक टू एडवांस सारी चीज़ें करवा ली थी, तो जो पात्रता परीक्षा था ना उसी में ये सारी चीज़ें केमिकल बॉन्डिंग में मैंने कंप्लीट करवा दी थी। ये सारी चीज़ें होमो हेट्रोन्यूक्लियर मालिक्यूल्स में bonding, V S C P R, M O V B सिद्धांत, पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, एरोमेटिसिटी, वो सारा चीज़ें करवा दी थी। उष्मा गति की, ठीक है। अब थोड़ा एडवांस बनेगा, विद्युत रसायन, रासायनिक बलगतिकी, विलयन। अब विलयन में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। विलयन में जो टॉपिक जो आपके, आपने पढ़ रखे हैं वो कि वही है, ज़्यादा कोई चेंज करना है नहीं। केमिकल काइनेटिक्स में थोड़ा सा और एडवांस में चले जाएंगे, ये चीज़ें आपने इसमें सिलेबस में नहीं होगी ग्यारहवीं बारहवीं के सिलेबस में, लेकिन उसको टच करते हुए एडवांस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। रासायनिक साम्य है एटॉमिक स्ट्रक्चर में, थोड़ा सा एडवांस में दिया हुआ है, बस ये शब्द संकेत, इलेक्ट्रॉन सिस्टम, असममिति सिद्धांत, मतलब कुल मिला के आपका जो सिलेबस है थोड़ा एडवांस कर दिया। अब जैसे ये स्पेक्ट्रोस्कोपी दे दिया भाई साहब यहाँ पे, वर्णक्रमिकीय, चुंबकीय, थोड़ा सा स्पेक्ट्रोस्कोपी भी होना चाहिए। तो ये है भैया सिलेबस, रेजियो, स्टीरियो आइसोमेरिज्म, जो अभी हो सकता है कि आपके जो इसमें इलेवन ट्वेल्थ के सिलेबस में ना हो। ये है सिलेबस भैया, थोड़ा सा एडवांस है, तो बेसिक टू एडवांस पूरी तरह से अच्छे से तैयारी कीजिएगा। और मैं पूरा जो है सिलेबस जो है बेसिक तो मैंने करवा ही रखा है, पात्रता परीक्षा का पूरे सारे वीडियो पड़े हुए, उन वीडियो के साथ में वो वीडियो मिलेंगे ही मिलेंगे, उनके साथ में ये वीडियो भी आपको जो है साथ में मिलेंगे, तो आपकी डबल तैयारी हो जाएगी, डबल प्रिपरेशन हो जाएगी, बेसिक भी हो जाएगा, एडवांस भी हो जाएगा। अभी जो पात्रता परीक्षा हुई थी उसमें यही तो हुआ, पेपर जो है बेसिक से बन गया। अब आप एडवांस की तैयारी करने लग जाओ, बेसिक नहीं, बेसिक में से पेपर बन गया तो दिक्कत है, बेसिक की तैयारी करी एडवांस की तैयारी नहीं करी तो फिर पिछड़ गए। तो हमें इस एग्ज़ाम की तैयारी जो करना है बेसिक टू एडवांस तैयारी करना है। पूरा ग्यारहवीं बारहवीं का मैटर भी कंप्लीट होना चाहिए और ये मैटर भी अच्छे से कंप्लीट होना चाहिए, तभी हम सिलेक्शन ले पाएंगे। और सिलेक्शन लेने के लिए अच्छे से जी तोड़ अभी से मेहनत करनी पड़ेगी, अभी से समय का पूरा सदुपयोग करना पड़ेगा, यूनिट वाइज अभी से पूरा सॉल्यूशन अच्छे से करना पड़ेगा, तभी जो है हम सिलेक्शन ले पाएंगे। ओके साथियों, तो जिन साथियों को, कैंडिडेट को सिस्टमेटिक तरीके से कोर्स लेना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे कॉन्टैक्ट नंबर मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मुझे व्हाट्सअप करें।
मैं पूरे सिलेबस की जानकारी दे दूंगा आपको कैसे क्या सिलेबस लेना है। एप्लीकेशन है मेरा dhangar chemistry lectures pro नाम से, वहाँ पर जो जाके जो है आप पूरा कोर्स ले सकते हैं, आपको वहाँ पर वीडियो मिलेंगे। पीडीएफ नोट्स आपको मैं व्हाट्सएप के माध्यम से भेजूंगा और जो भी जानकारी है वो समय समय पर आपको मिलती रहेगी। चलिए साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।